जी हाँ, नमस्कार मित्रों, आज है 26 जनवरी। तो सबसे पहले आप सभी को रिपब्लिक डे, गणतंत्र दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं। UPSC prelims को अभी चार महीने और दस दिन बाकी हैं और मुद्दा है कि Current Affairs में जाने लायक चीज़ें क्या थी। Economy में ये कुछ Bad Bank वापस चर्चा में आया। इसके अलावा Padma Awards दिए गए, पॉलिटी में कुछ सुप्रीम कोर्ट में पीआईएल फाइल हुए हैं इलेक्शन फ्री बाइज के बारे में। One by one we will see, starting with economy. तो ये नॉन परफॉर्मिंग एसेट या बैड लोन की प्रॉब्लम, एनपीए का मतलब क्या होता है? आपने कोई लोन लिया है, उसका प्रिंसिपल और इंटरेस्ट, उसकी जो ड्यू डेट होती है किस्तों में चुकाना है, मान लीजिए पहली तारीख को, उसके ऊपर भी ड्यू डेट के ऊपर भी more than ninety days are past, तो हम कहते हैं वो नॉन परफॉर्मिंग एसेट हो गया। तो अब ऐसी तो अलग अलग बहुत एसेट्स होंगी। एसेट क्यों बोलते हैं? क्योंकि बैंक के पॉइंट ऑफ व्यू से वो एसेट है जहाँ से उसको प्रिंसिपल इंटरेस्ट कमाना है, लेकिन अभी परफॉर्म नहीं कर रहा, इसलिए नॉन परफॉर्मिंग। हाँ, तो किसी ने 500 करोड़ का लोन लिया हो, दूसरे ने 500 करोड़ का लोन लिया हो, विजय माल्या ने करीब 8000 करोड़ का लोन लिया है, वीडियोकॉन ने 1800 करोड़ का लोन लिया है, वगैरह वगैरह, बहुत सारी Bad Loans हैं। तो कुल मिलाकर पाया गया कि ऐसे 500 करोड़ या उससे ज़्यादा अमाउंट बकाया हो, ऐसे भारत में 2 लाख करोड़ रुपए के Bad Loans हैं। तो फिर प्रश्न ये होगा, तो उसमें क्या कौन सी बड़ी बात है? There is one SARFAESI act जिसके अंदर बैंकर्स को पावर दिए गए हैं कि ऐसे सब लोन्स में जो भी विजय माल्या ने नहीं दिया तो उसका प्रॉपर्टी, एयरपोर्ट, वो सब जब्त कर लो, उसकी नीलामी कर लो। और ऐसी नीलामियों में एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी ERC, वो लोग ये सब चीज़ें कबाड़ी के भाव पे खरीद लेंगे। जैसे अनिल अंबानी की एक एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी है। हाँ, तो ऐसा कर सकते हैं, यस। तो प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम ये है कि भाई अनिल अंबानी के खुद के वांदे चल रहे हैं, उसके पास इतना पैसा नहीं है कि वो 500-500 करोड़ की सब चीज़ों की नीलामियों में हिस्सा ले सके। And similar problem also faced by other asset reconstruction companies. इसलिए Economic Survey ने ऐसा सजेस्ट किया कि एक अलग से Bad Bank बनाते हैं जो कि ऐसे 500 करोड़ या उससे बड़े वाले लोन्स का सब सॉल्यूशन लाए। तब चीज़ ऐसी होगी कि ये सपोज एक्सिस बैंक ने विजय माल्या को दो, दो सौ करोड़ का लोन दिया हो, वापस नहीं आ रहा है तो उसके प्लेन की नीलामी होगी अंडर दिस सरफाइसी एक्ट। मान लीजिए महिंद्रा कंपनी उसकी नीलामी में बोली लगा 92 करोड़, ये रिलायंस एसेट रिकंस्ट्रक्शन नीलामी में बोले 95 करोड़, और ये Bad Bank बने वो बोले मैं सौ, सौ करोड़ देता हूँ। तब समझिए 200 करोड़ का जो लोन है तो 200 करोड़ तो वापस नहीं आएंगे, ये जितने लोग हैं वो कबाड़ी के भाव पे ही खरीदने आने वाले in most of the cases, सिवाय के कोई बहुत जोरदार चीज़ हो, माइक्रोसॉफ्ट या ट्विटर की नीलामी हो रही हो। तो बैंक को कभी फुल अमाउंट रिकवर हो जाए वो तो चांसेस कम ही है, बट सपोज कि 100 करोड़ Bad Bank देने को तैयार होता है, इसका मतलब क्या, Bad Bank पैसा देगा और सामने एरोप्लेन खरीद लेगा किससे, एक्सिस बैंक से। तो एक्सिस बैंक कहे मुझे पैसा दो अभी के अभी, 100 करोड़ दो, तो 100 करोड़ सीधा वो नहीं देगा, वो ये कहेगा 15 करोड़ कैश में रखो और बाकी 85 करोड़ की मैं आपको सिक्योरिटी रिसीट दूंगा, यानी हो गए 100 करोड़।
अब कैश में देगा मतलब ऐसा नहीं सूटकेस भर के नोट लेके जाएगा, वो तो सब इनकम टैक्स के नियम है, दो लाख या उससे ज़्यादा की रकम आप कैश में ट्रांजेक्शन नहीं कर सकते, तो वो तो R T G S ने चेक वगैरह से ट्रांसफ़र करेगा fifteen crore out of the hundred crore, और बाकी पैसा एटी फाइव करोड़ उसकी security receipt bad bank Axis bank को दे देगा। ये सिक्योरिटी रिसीप्ट मतलब उसमें लिखा होगा कि हमने आपसे ये सब खरीदा था, एटी फाइव करोड़ रुपीज़ बाकी है, लेकिन अगले पाँच साल में धीरे धीरे आपको चुकाएंगे, ऐसी कुछ उसमें बात होगी। हाँ, तो एक्सिस बैंक को फिफ्टीन करोड़ कैश में मिला, एटी फाइव करोड़ की सिक्योरिटी रिसीप्ट मिली, जो उसको पाँच साल बाद वो रकम वापस आने वाली है। बट सपोज एक्सिस बैंक कहे नहीं मुझसे वेट नहीं होता, मुझे अभी चाहिए पैसा अभी के अभी, तो फिर वो क्या करेगा, ये वाली रसीद वो NABARD, SIDBI, L I C, S B I, ये क्या दूसरे अलग अलग bank, N B F C, all India financial institutions हैं, उनको बेच देगा। लेकिन वो लोग उससे 85 करोड़ में नहीं खरीदेंगे, क्योंकि 85 करोड़ तो Bad Bank पाँच साल बाद देने वाला है, पाँच साल बाद वो तो देने वाला है, इसलिए ये लोग उससे मतलब एक्सिस बैंक से हो सकता है 80 करोड़ में खरीद ले। एक्सिस बैंक क्यों बेचेगा भाई, उसको इमरजेंसी होगा, स्टाफ की सैलरी करनी है, ऑफिस ब्रांच के रेंट चुकाने हैं, तो वो जल्दबाजी में बेचना हो तो पैनिक में सस्ते में बेचना पड़े। And ultimately at the due date जिसके पास वो होगा सिक्योरिटी रिसीप्ट, उसको ये Bad Bank वाला पाँच साल बाद 85 करोड़ देगा। So that is how security receipts will work. ये लीगल इंस्ट्रूमेंट है, सरफाइसी एक्ट में इसकी लीगल रिकॉग्निशन है। लेकिन मान लीजिए एक्सिस बैंक धीरज रखता है कि ठीक है मैं अपने पास रखता हूँ ये वाली रसीद और पाँच साल बाद मुझे पैसा मिले, एंड इन बिटवीन ये Bad Bank उस प्लेन का कुछ निपटान करेगा और 85 करोड़ रुपीस चुकाने की कोशिश करेगा। लेकिन इसमें प्रॉब्लम ये आएगा कि ये एरोप्लेन आपने खरीदा है Bad Bank ने, वो एक डेप्रिशिएटिंग एसेट है, रोज़ वाहन जितना पुराना होता है उसका कम भाव आता है। तो जब Bad Bank इसको बेचने जाएगा इस एरोप्लेन को, मान लीजिए स्पाइस जेट, इंडिगो, किसी और को, तो वो सब लोग बहाना बनाएंगे कि नहीं इसका तो पंचर निकालना पड़ेगा, नया कलर करना पड़ेगा, सीट कवर फट गया था रफू करना पड़ेगा, बहुत खर्चा है। So they may give him only eighty crore rupees. तो Bad Bank ने जो सामान खरीदा था सौ करोड़ का विमान, वो जब खुद बेचने जाएगा हो सकता है उसको एटी करोड़ ही मिले, तो उसका तो खुद का भी नुकसान होने ही वाला है, लॉस्ट मनी, क्योंकि सौ करोड़ में सब लिया था और एटी करोड़ में वो आगे बेच रहा है। तो इस केस में सिक्योरिटी रिसीट जो जनरेट की थी वो चुकाने में Bad Bank को कठिनाई आएंगी। It will face problem in honouring this security receipt because it has lost money. तो सरकार ने कहा है कि हम इस पर सॉवेरिन गारंटी देते हैं, किस पर, ये जो सिक्योरिटी रिसीट जनरेट हुई सौ करोड़ में से एटी फाइव करोड़ वाली, कि अगर Bad Bank नहीं चुका पाए तो गवर्नमेंट अपने पैसों से, टैक्स पेयर के पैसों से इसे चुकाएगा, यानी सरकार संप्रभु गारंटी दे रही है कि नुकसान हुआ तो हम भरेंगे। <clears throat> तो ये बात है Bad Bank. अब असल में मैंने आपको अब तक बताया सिर्फ एक फोटो Bad Bank, असल में ये एक नहीं है, ये दो हैं, करण अर्जुन है। इसमें करण का नाम है national asset reconstruction company limited यानी NARCL। उसका काम है वो बैड लोन वाले ये सब विमान जहाज सब बिल्डिंग प्रॉपर्टी खरीदेगा, वो बैड लोन खरीदेगा। और ये जो अर्जुन है उसका नाम है Indian debt resolution company limited यानी IDRCL। वो एक एसेट मैनेजमेंट कंपनी है जो करण ने एरोप्लेन खरीदे उसको वो आगे बेचने का काम करेगा। I will manage and sell the bad loan assets purchased by this NARCL। तो मतलब ये जो आगे नीलामी हो रही थी एरोप्लेन की, उसमें जा रहा है वो शाहरुख खान है, that is national asset reconstruction company जो बैड लोन खरीदेगा। और फिर वो वाला एरोप्लेन आगे किसी और स्पाइस जेट वगैरह को बेचने गया ये Bad Bank, तो असल में वो दूसरी संस्था है जिसका नाम है Indian debt resolution company limited. तो इसमें क्रिटिसिज्म ये क्यों चर्चा में आ गया आज? कुछ रिपोर्ट ऐसे आ रहे हैं कि रिजर्व बैंक को मज़ा नहीं आ रहा है, क्योंकि यहाँ पर प्रॉब्लम है Dual Structure. ये Bad Bank एक नहीं है तो दो है, करण और अर्जुन। अब इसमें ये जो ऊपर शाहरुख खान है वो वाला पार्ट आरबीआई के डोमेन में आता है, क्योंकि सरफाइसी एक्ट और उसमें ये जो सब नीलामियाँ हो रही हैं, resolution of the and auctioning of the bad loan assets, तो वो सब मामला सर रिजर्व बैंक के कार्यक्षेत्र में आता है। फिर उसके बाद ये जो सिक्योरिटी रिसीट जनरेट हुई उसमें कुछ पार्ट्स ऐसे हैं जो सेबी के डोमेन में आते हैं, क्योंकि ये जो सिक्योरिटी रिसीट हमने देखा वो नाबार्ड, सिडबी वगैरह ने खरीदा, वो क्या करेगा, वो आगे किसी और कंपनी को बेचेगा। तो ऐसा सेकेंडरी मार्केट में जैसा शेयर बॉन्ड आपने खरीदा फिर आपको मजा नहीं आ रहा किसी और को बेच रहे हैं, वो सब हम कहते हैं सेकेंडरी मार्केट। तो सिक्योरिटी रिसीट का भी अपना सेकेंडरी मार्केट होता है और वो वाली चीज़ सेबी के डोमेन में आती है। इसलिए रिजर्व बैंक को मज़ा नहीं आ रहा है कि ये तो Dual Structure है, करण अर्जुन अलग है, मेरे पास करण है, अर्जुन किसी और के पास है, तो ये सब एकीकृत इंटीग्रेटेड होना चाहिए। खैर ये सब बना कब? Economic Survey ने तो काफ़ी साल पहले सजेस्ट किया था, बना इसको Budget 2021 में गया कि हम ये दो संस्था बनाएंगे, NARCL and IDRCL। उसमें देखने वाली बात यह है कि सरकार इसकी मालिक नहीं है, government does not own any share holding in this organisations. ये NARCL और IDRCL उसकी शेयर होल्डिंग पैटर्न ऐसी है कि 51%, 49% उसमें कुछ सरकारी बैंकों के पास है, कुछ प्राइवेट सेक्टर बैंकों के पास है, कुछ NBFC कंपनियों के पास है। सफिशिएंट टू नो कि सरकार खुद इसमें शेयर होल्डर नहीं है। सरकार ने सिर्फ एक प्रॉमिस दिया है कि ये जितनी सिक्योरिटी रिसीट जनरेट हुई, 100 करोड़ का जो खरीदा 85% का सिक्योरिटी रिसीट, उसको ऑनर करने में बैड लोन को प्रॉब्लम्स आए तो सरकार सॉवरेन गारंटी देती है, सिर्फ इतना ही उनका तो रोल है। तो इसमें क्रिटिसिज्म क्या चल रहा है, देखिए मैंने आपको शुरू में ही बताया, 200 करोड़ की लोन दी हो और उसका एरोप्लेन ये अब बेचने जाए एक्सिस बैंक वाला, शायद उसको 100 करोड़ ही मिले, पूरी रकम कभी वो, कभी वो रिकवर नहीं कर पाएगा। As a result what will happen कि 200 करोड़ का माल 100 करोड़ में बेचा तो वो सारा लॉस एक्सिस को भी कहीं ना कहीं तो हुआ है, वो लॉस कौन बियर कर रहा है, डिपॉजिटर्स। वो ऐसे कि भविष्य में एक्सिस बैंक आपको कोई 9% या 7% ऐसा फिक्स डिपॉजिट या सेविंग अकाउंट पर ब्याज न देते हुए छोटा छोटा 2% 4% दे, तो बैंक बचत पर अच्छा ब्याज दर नहीं मिला। तो वो भी एक क्रिटिसिज्म है कि बैड लोन का प्रॉब्लम अल्टीमेटली तो ऐसे ही सॉल्व हो रहा है। दूसरा हमने देखा ये सरकार सॉवरेन गारंटी दे रही है कि अच्छा ये 85 करोड़ के जो सिक्योरिटी रिसीट है वो हम ऑनर करेंगे अगर बैड बॉय ऑनर नहीं करे, तो वो कौन भरपाई कर रहा है? असल में तो जिसने इनकम टैक्स भरा, जीएसटी भरा, आप चाहते हैं उससे स्कूल कॉलेज हॉस्पिटल बने, वो सब नहीं भरते हुए ये सब सॉवरेन गारंटी के नाम पर सरकार टैक्स पेयर का पैसा इधर डुबो रही है। तो ये सब चल रहा है ना। प्रीलिम के लिए तो जाने लायक चीज़ें देख ली, mains में कुछ पूछे तो Conclusion इसका क्या होगा? Conclusion वही, एक्स थिंग इज इंपॉर्टेंट. क्या इंपॉर्टेंट है? हेल्दी बैंक्स होने चाहिए जो इकोनॉमिक ग्रोथ पर फोकस करे, प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग के नाम पर गरीबों को किसानों को लोन दे, फाइनेंशियल इंक्लूजन के नाम पर जनधन अकाउंट खोले, गरीबों के बैंक खाते खोले। But why thing is creating problem? क्या बैंकर का ज़्यादातर टाइम और एनर्जी तो ये नॉन परफॉर्मिंग एसेट को फिक्स करने में चला जाता है। तो Z reform done by government is an appreciable step, प्रशंसनीय कदम उठाया सरकार ने, क्या Bad Bank का फॉर्मेशन किया है। तो हो गया अपना Conclusion रेडी। अब इसमें कुछ लोग पाएंगे कि नहीं मैंने ज़रूरत से ज़्यादा न्यूज़पेपर कॉलम पढ़ लिए हैं और मुझे तो इसमें बस खामी दिखती है, खूबी तो कुछ दिखती नहीं, I am not finding any benefits, I am only finding limitations. तो उसमें जवाब क्या है भाई, ज़्यादातर mains के क्वेश्चन में तो UPSC गवर्नमेंट पॉलिसी को अप्रिशिएट करो उस टाइप के टोन में प्रश्न पूछती है। अगर मान लीजिए कुछ पूछ ले क्रिटिकली एग्जामाइन द मेरिट्स या बेनिफिट्स ऑफ दिस, तो चिंता के विषय तीन चार थे हमने देख लिए। एक तो ड्यूअल कंट्रोल है, तो आरबीआई से अभी उसका टकराव चल रहा है, डिपॉजिटर्स और टैक्स पेयर अल्टीमेटली ये नुकसान की भरपाई कर रहे हैं। So they are these are some of the concerns they need to be addressed वगैरह वगैरह। इसमें और भी अभी अपडेट आ सकते हैं कि latest budget, latest Economic Survey क्या ऑब्जर्वेशन देता है। तो यहाँ पर <clears throat> मित्रों हर साल ये Budget, Economic Survey और पूरे साल के Current Affairs के अपडेट, उसकी फ्री अपडेट मैं चलाता हूँ। तो 2020 में मैंने ऐसा किया था, Win20 सीरीज़, फिर 21 और अब मैं करूँगा 2022 में। तो जो 20 सीरीज़ हुई थी उसमें क्या Budget, Economic Survey उस साल का, और उस साल के prelims के माइनस वन मंथ तक, मतलब अक्टूबर में मान लीजिए प्रीलिम हो तो सितंबर तक के Economy के Current Affairs उतना कवर उसमें मैंने किया फ्री में। फिर ये Win21 सीरीज़ मैंने की, उसमें Budget and Economic Survey 2021 और 2021 की प्रीलिम से एक महीने पहले तक का, मतलब सितंबर 2021 तक का उसमें कवर कर दिया है। Current Affairs सारे जो पूरे साल में रहे होंगे, मतलब अक्टूबर 2020 से लेके सितंबर 2021 तक के Current Affairs Win21 सीरीज़ में कवर हुए। अब उसी पैटर्न पे चल रहा है Win22 सीरीज़, वो मैं शुरू करूँगा आठ तारीख, आठ फरवरी ट्यूसडे रात नौ बजे से। तो उसमें हम क्या देखें, Budget एंड Economic Survey और बाकी Economy के जो पूरे साल के Current Affairs रहे, मतलब कि अक्टूबर 2021 से लेके प्रीलिम 2022 के एक महीने पहले तक, मतलब मई 2022 तक, वो धीरे धीरे चलेगा, हर महीने थोड़े थोड़े लेक्चर्स ऐसे। इसके अलावा फर्स्ट फरवरी मंगलवार को मैं ये Current Affairs वाला वीडियो नहीं बना पाऊंगा क्योंकि एक लोकल टीवी चैनल में मुझे Budget डिस्कशन के लिए बुलाया है। खैर उस दिन भी Budget में जाने लायक चीज़ होगी वो हम लोग सेकंड को मैं जब बनाऊंगा वीडियो उसमें हम देख लेंगे। तो ये आने वाले महीने का कार्यक्रम है, आठ तारीख को ये Win22 सीरीज़ होगी और बाकी फर्स्ट फेब को ये मैं वीडियो नहीं बना पाऊँगा। इसके अलावा आज छब्बीस जनवरी है तो स्वाभाविक है न्यूज़पेपर वाले कल छुट्टी रखेंगे, तो गुरुवार ट्वेंटी सेवन्थ को इंडियन एक्सप्रेस ने बोला हम नहीं आएंगे। स्वाभाविक है कुछ लोग कि नहीं लोकल एडिशन नहीं आ रही तो मैं जाके एक खास न्यूज़पेपर की गौथम एडिशन पढ़ लूँगा, क्योंकि बस झंडा लेके Current Affairs ही करना है, प्रीलिम में थियरी तो पूछते ही नहीं है, Current Affairs का एक भी मुद्दा छूटना नहीं चाहिए। तो आपकी तरीका ही गलत है भाई, इतना तो Current Affairs पूछते नहीं। अब वैसे भी मैं थर्सडे को वीडियो बनाता नहीं था, लेकिन इस बार तो न्यूज़पेपर ने थर्सडे को हॉलीडे रखा तो मतलब मेरी छुट्टी चली गई, तो अब मैं डबल मौज करने के लिए फ्राइडे को वीडियो नहीं बनाऊंगा और थर्सडे को भी वीडियो नहीं बनाऊंगा। वो ऐसा नहीं कि मुझे मौज करनी है, असल में मेरे जो पेड बैचेस चलते हैं उसके हैंड आउट मुझे अपडेट करने के लिए टाइम चाहिए होता है। तो अभी मैं सीधा आपको सैटरडे मिलूंगा, तो जो जो Current Affairs तब तक के होंगे वो सीधे सैटरडे देखते हैं। ये एक बात हुई। अब इसके अलावा और जाने लायक क्या था Current Affairs में, एक तो ये Bad Bank, फिर उसमें ये सब बातें वो मैंने आपको बता दी। इसके अलावा एक पंजाब महाराष्ट्र कोऑपरेटिव बैंक थी, उसमें कांड हो गया था, उसने कुछ एक कंपनी को लोन में पैसा दिया तो उसने वापस नहीं किया वगैरह। तो आरबीआई ने इस पंजाब महाराष्ट्र कोऑपरेटिव बैंक को यूनिटी स्मॉल फाइनेंस बैंक के साथ मर्ज कर दिया, मतलब एकीकरण या विलीनीकरण उसका हो गया। अब ये PMC Bank में जिन लोगों ने पैसा डिपॉजिट किया उसके नुकसान की भरपाई कौन करे, तो उसमें बात ऐसी है कि अप टू फाइव लाख रुपीज़ तो DICGC उनको चुका देगी। PMC Bank वाले जो डिपॉजिटर्स थे, जो अब से यूनिटी स्मॉल फाइनेंस बैंक के डिपॉजिटर्स कहे जाएंगे। उसके बाद की रकम मान लीजिए आपने दस लाख, बारह लाख, पच्चीस लाख रुपए जमा किए थे, तो पाँच लाख तो DICGC देगा, बाकी बीस लाख रुपए कौन देगा? तो जवाब है वो यूनिटी स्मॉल फाइनेंस बैंक धीरे धीरे इंस्टॉलमेंट में डिपॉजिटर्स को अगले तीन से दस साल में वो पैसा वापस करेगा। So that is how RBI has worked out the process. फिर अलग से पाकिस्तान सरकार ने लोन लेने के लिए बाजार में इस्लामिक बॉन्ड इशू किए, जिसको सुकुक बॉन्ड भी कहा गया। वैसे मुझे इंडिया की एग्जाम के लिए इतना काम का नहीं लगता, लेकिन ठीक है, जान लिया। फिर पॉलिटी के समाचार, अब उसमें कुल मिलाकर आप जानते हैं जब भी इलेक्शन आते हैं तो ये सब नेता लोग ढेर सारे सब कि आपको मिक्सचर ग्राइंडर देंगे, टीवी देंगे, मुफ्त में अनाज देंगे, महिलाओं के बैंक खाते में हज़ार हज़ार रुपये जमा करेंगे, बहुत सारी वो चीज़ें ऑफर करते हैं। इसके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में जनहित याचिका, पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन दायर हुई है। उसमें यह कहा गया है कि चुनाव से पहले ये लोग जो ऐसा सब फ्री बाइज यानी लोक लुभावन देते हैं, मुफ्त में टीवी, फ्रिज, मोबाइल वगैरह, तो वो एक प्रकार से चुनावी भ्रष्टाचार है, इलेक्टोरल करप्शन। क्योंकि अगर आप सीधा किसी को पैसा या शराब देते तो वो तो बैड प्रैक्टिसेस है under the representation of people's act, लेकिन यहाँ तो खुलेआम कि अगर हमारी सरकार बनी तो हम ये करेंगे, तो वो भी एक टाइप का पॉलिटिकल एंड इलेक्टोरल करप्शन ही आप कह रहे हैं, लालच दे रहे हैं उनको। और कभी-कभी ये होता है कि ऐसी भेंट सौगात जो कही जाती है वो जनरल Budget में जितनी रकम हो उससे भी ज़्यादा पैसा उसमें खर्च हो जाए। तो खैर अब सुप्रीम कोर्ट ने इस पर यूनियन गवर्नमेंट और इलेक्शन कमीशन चुनाव आयोग से जवाब मांगा है कि क्यों ना ऐसी पॉलिटिकल पार्टियों का पंजीकरण यानी रजिस्ट्रेशन रद्द क्यों नहीं कर दिया जाए। खैर अब वो चर्चा में रहेगा तो हम देखेंगे। फिर एक मुद्दा है foreign contribution regulation act FCRA। Originally तो इमरजेंसी के दौरान 76 में बना था, फिर 2010 में अमेंड किया। उसमें बात ऐसी है कि ये जो एनजीओ यानी नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन, ये सब समाज सेवी संस्थाएं, उनको विदेशों से चंदा लेना है तो इस कानून में उनमें रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा, जिसकी वैलिडिटी होती है फाइव इयर्स, और फाइव इयर्स की वैलिडिटी खत्म होने पर वापस भी उसको रिन्यूअल के लिए फिर से जा सकते हैं, पुनः पंजीकरण री रजिस्ट्रेशन भी कराना होता है। तो इसमें कंट्रोवर्सी क्या चल रही, रूलिंग पार्टी को जिसमें मज़ा नहीं आ रहा हो ऐसी संस्थाओं के वो रजिस्ट्रेशन रिन्यू नहीं कर रही है, ऐसा आरोप लग रहा है कि मदर टेरेसा तो उसका वो क्रिश्चियन मिशनरी वाला जो काम, फिर अमनेस्टी इंटरनेशनल वो सब ह्यूमन राइट्स के बारे में, ये कश्मीर जम्मू कश्मीर के बारे में कुछ बोले, ग्रीन पीस वो एनवायरनमेंट ये सब डैम या न्यूक्लियर प्लांट बन रहे उसके खिलाफ प्रदर्शन करता हो, तीस्ता सेतलवाड़ वो गोधरा आंदोलन के खिलाफ उसकी सब चलती है लिटिगेशंस। अब ऐसा नहीं कि तो बीजेपी सरकार ही ऐसा करती है, कांग्रेस और यूपीए के ज़माने में भी वो कुदनकुलम न्यूक्लियर प्लांट के खिलाफ जो एनवायरनमेंट है एनजीओ प्रोटेस्ट कर रहे थे उसको भी उसने किया था, ऐसा रिन्यूअल नहीं किया था। अब ये सब लोग गए सुप्रीम कोर्ट में एनजीओ कि हमारा रजिस्ट्रेशन रिन्यू कराइए, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने अभी ये कहा है कि नहीं, आप सरकार से जाके बात करिए, अपनी पिटीशन या री अपील फाइल कीजिए।
इसके अलावा Columns, आज सब कॉलम क्या है, छब्बीस जनवरी हमको क्यों उस पर प्राउड होना चाहिए या भविष्य में हमने क्या सोचना चाहिए, तो आप अपनी वोकेबुलरी बिल्डअप करने के लिए, निबंध के लिए मुद्दे जमा करने के लिए डेमोक्रेसी, कॉन्स्टिट्यूशन वो सब पढ़ सकते हैं। फिर साइंस, और साइंस में भी एग्रीकल्चर साइंस में नया मुद्दा मित्रों, एक तो होता है जीनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स यानी जीएम क्रॉप। वो क्या होता है कि दो अलग अलग प्रजाति, फॉर एग्जाम्पल कि एक कॉटन प्लांट है तो वो क्या हुआ, वनस्पति, और सामने बैक्टीरिया हो बेसिलस थुरंजिनेसिस, तो वो क्या है, वो प्लांट पौधा नहीं है, वो तो बैक्टीरिया है। तो दो अलग अलग किस्म के जीव या प्रजातियाँ, उनके डीएनए को साथ में जोड़ दिया जाए तो हमें बीटी कॉटन मिल गया, जो कि उसमें सब पेस्ट अटैक कम होता है, जी कीटक उसको खाएंगे तो मर जाएंगे वगैरह। So that is GM crop. लेकिन वो हेल्थ और एनवायरनमेंट के लिए ख़राब माने जाते हैं। तो साइंटिस्ट एक नई चीज़ ईजाद कर रहे हैं, उसे कहते हैं जीन एडिटिंग। जीन एडिटिंग में क्या करना है, हमने बैक्टीरिया के डीएनए को प्लांट के पौधे के डीएनए से कंबाइन नहीं करना है, हमने सिर्फ उसी प्लांट के खुद के डीएनए में कुछ चेंजेस करने हैं ताकि वो ज़्यादा अच्छे से परफॉर्म करे, कम पानी मांगे, ज़्यादा उस पर अनाज पैदा हो, या क्लाइमेट और ग्लोबल वार्मिंग में सर्वाइव कर सके वगैरह। तो वो गया जीन एडिटिंग, और उसको थोड़ा सेफ माना जाता है। चाइनीज़ गवर्नमेंट प्लान कर रही है कि हम जीएम क्रॉप में तो थोड़ी चिंता है, लेकिन जीन एडिटिंग अलाउ करेंगे ताकि एग्रीकल्चर प्रोडक्शन बढ़ सके। फिर मेंस पेपर थ्री में एक मुद्दा है achievement of Indian scientist in science technology. तो ओरल कैंसर विमल ज़्यादा खाने पर हो सकता है, तो आईआईटी खड़गपुर के साइंटिस्ट ने उसको डिटेक्ट करने के लिए 500 डॉलर का सस्ता मशीन बनाया है, हैंड हेल्ड डिवाइस। उससे वो सब इंफ्रारेड इमेजिंग से फोटो लेगा, तो स्वाभाविक है कैंसर हुआ तो वहाँ पर जो ब्लड फ्लो होगा टिश्यू में वो थोड़ा अलग उसकी होगी टेम्परेचर एंड कलर फ्लो, तो उस हिसाब से वो बता देगा कि आपको कैंसर हुआ है। फिर जेम्स वेब टेलीस्कोप अपने स्थान पे पहुंच गया, हम पढ़ने नहीं बैठेंगे क्योंकि हमने आ, वो ऑलरेडी पढ़ लिया है। पब्लिक ऑर्गेनाइजेशन डायलेमाज, ये एथिक्स का एक मुद्दा है मेंस पेपर फोर के लिए। रेलवे की एनटीपीसी एग्ज़ाम, अब उसमें वापस प्रदर्शन चल रहे हैं कि वो सब क्लास टेन वालों की अलग एग्ज़ाम थी, कॉलेज ग्रेजुएट की अलग थी, दोनों को कंबाइन किया, फिर एक ही को दो में सिलेक्ट करेंगे नहीं करेंगे। उसमें सोचने का मुद्दा क्या है, ये SSC एनटीपीसी कई सालों से कुछ ना कुछ कंट्रोवर्सी चलती है और वो उस चीज़ का कॉग्निसेंस यानी संज्ञान नहीं लेते जब तक ट्विटर में सब हैशटैग फॉलो करवाओ या सिटी में प्रोटेस्ट शुरू हो। तो ये असल में क्या दिखाता है कि गवर्नमेंट ऑफिशियल्स की lack of empathy towards poor candidates, अनुकंपा की कमी, वरना पहले से सब सोच विचार के करना चाहिए। दूसरा क्या चल रहा है, वो मैच फिक्सिंग वालों को लीगल कानून के हिसाब से आईपीसी 420 का मामला नहीं बनता, उसकी वापस चर्चा हुई, लेकिन ये हम पढ़ चुके हैं कर्नाटक कोर्ट के मामले में। फिर एक मुद्दा चल रहा है कि ये British prime minister Boris Johnson, उसने 2020 में अपनी बर्थडे पार्टी मनाई थी, कोरोना लॉकडाउन के नियमों का उल्लंघन किया था, तो पुलिस ने अभी इन्वेस्टिगेशन शुरू किया है। तो इसमें हमको क्या सोचना है? भारत में भी तो चुनाव प्रचार, धार्मिक समारोह, शादी ब्याह में बेरोक टोक मिनिस्टर लोग सारे नियमों का उल्लंघन करते हैं, लेकिन भारतीय पुलिस ऐसी हिम्मत नहीं दिखाती कि मिनिस्टर के खिलाफ जांच करके दिया। प्राइम मिनिस्टर तो बहुत बड़ी चीज़ है। तो वो भी डिपेंड करता है पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन में आपको एथिक्स में क्या पूछा गया और आप उसको कोट करना चाहते हैं। तो एथिक्स में एक और मुद्दा सोशल मीडिया, उसमें होता है टारगेटेड एडवर्टाइजमेंट। सपोज कोई प्रेग्नेंट मदर इंटरनेट पे कुछ सर्च करे कि सम फूड या medicine related to pregnancy and some illness, तो गूगल को, फेसबुक को, अमेजोन को पता चल जाएगा कि ये महिला तो प्रेग्नेंट है, तो फिर उसको अलग अलग एडवर्टाइजमेंट इधर उधर दिखाने लगे, ये नए क्लोज ट्राई करिए वगैरह, और फिर वो पूरे साल उसके बच्चे पैदा भी हो जाए तो भी वो वही टारगेटेड एड्स चलते रहे। <clears throat> ये तो खैर एक बात हुई। उसके अलावा भी आपने कुछ ऐसा सर्च किया हो डोनाल्ड ट्रंप या हिलेरी क्रुक, तो उस हिसाब से वो समझ जाएगा कि आप क्या पॉलिटिकल आइडियोलॉजी लगते हैं, और फिर उस हिसाब से आपको टारगेटेड एड्स, लक्षित विज्ञापन दिए जाएं, आपको इलेक्शन वोटिंग में इन्फ्लुएंस किया जाए। तो यूरोपियन यूनियन का डिजिटल सर्विस एक्ट 2020 उसमें और सुधार किए हैं कि अब से अगर ऐसा किया ये गूगल, अमेजॉन, फेसबुक ने, तो फिर उस पर पेनल्टी लगेगी six percent of the global revenue. मतलब अमेजॉन अगर यूरोप में ऐसा करेगा या फेसबुक ऐसा करेगा तो पूरी दुनिया में फेसबुक ने जितना पैसा कमाया उसका सिक्स परसेंट पेनल्टी के रूप में यूरोपियन यूनियन खा जाएगा। फिर Padma Awards अनाउंस हुए, पद्म विभूषण सिर्फ चार लोगों को मिले तो हम वो याद रखेंगे। पूरी लिस्ट मैंने इधर दी है, आराम से पढ़ लेना, आपको किधर मिलेगी मेरे Telegram चैनल Mrunal वोरा जी पर। फिर पद्म भूषण जो एक स्टेप नीचे होता है विभूषण से, वो सेवनटीन पर्सन्स को मिली। मैंने सेवनटीन पूरे नहीं लिखे, जो मुझे ज़रा फेमस लगे या काम के लगे, जैसे एग्रीकल्चर, तो क्योंकि एमसीक्यू में थोड़ा ज़्यादा हम उसे फोकस करते हैं UPSC में, तो संजय राजाराम जो मैक्सिको के वीट साइंटिस्ट थे, भारतीय मूल के होंगे, और उनको वो दिया गया। उस तरह अलग अलग और कौन कौन लोग थे। फिर पद्मश्री, अब पद्मश्री तो 107 लोगों को दिया गया, सबको तो याद करना मुश्किल है, मैंने अपने हिसाब से एक नाम लिख दिया है, सूबेदार नीरज चोपड़ा हरियाणा से, जिनको जेवेलिन में ओलंपिक 2020 वाला गोल्ड मेडल मिला था, पद्मश्री भी मिला है, और अलग से क्योंकि मिलिट्री में उनको सूबेदार की वो जो जॉब थी तो परम विशिष्ट सेवा मेडल भी दिया जाएगा। इसके अलावा और भी लोग होंगे, वो आप देख लेना लिस्ट।
फॉर एग्जाम्पल सपोज आप गुजरात में रहते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि गुजरात के कौन-कौन से लोगों को पद्म वाले अवार्ड्स मिले for the purpose of state service exam. हाँ, तो उसमें किन किन लोगों को मिले? स्वामी सच्चिदानंद को पद्म विभूषण मिला, बाकी सात लोगों को पद्मश्री मिला। वो सब क्या है मैंने लिस्ट दिया if you are preparing for Gujarat service exam, और उसी हिसाब से आप अपने अपने राज्य के Padma Awards की लिस्ट देख लीजिए। So this was the newspaper for today. अभी मैं, अ, थर्सडे भी छुट्टी रख रहा हूँ, फ्राइडे भी, तो सीधा हम लोग मिलते हैं सैटरडे को। See you next time.